किसान भाइयों नमस्कार, मैं पुनीत सिसोदिया। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं adama कंपनी के custodia fungicide के बारे में। देखिए, जो फफूंदी नाशक है बहुत ही अच्छा फफूंदी नाशक है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये कौन कौन से रोगों पर अच्छा कंट्रोल देता है, इसकी हमें डोज क्या देनी है, इसके अंदर टेक्निकल क्या है, क्या हम इसको प्रिवेंटिव में यूज कर सकते हैं या केवल क्यूरेटिव में ही काम करता है। उसके साथ साथ हम जानेंगे क्या फ्लोवरिंग स्टेज में भी इसका उपयोग किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, इसकी रेसिडुअल एक्टिविटी क्या है, रेन फास्टनेस रेट क्या है। तो इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी आप कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं adama कंपनी के custodia fungicide के बारे में। सबसे पहले हम इसके अंदर मौजूद टेक्निकल की बात करें तो देखिए, इसके अंदर दो टेक्निकल मिलते हैं। एक तो एजॉक्सी स्ट्रोबिन जो हमें 11% देखने को मिलता है, प्लस दूसरा टेबुकोनाजोल जो हमें 18.3% इसके अंदर देखने को मिलता है। ये जो fungicide है ये एससी फॉर्म में आता है, यानी कि सस्पेंशन कंसंट्रेट के फॉर्म में आता है, लिक्विड फॉर्म में हमें देखने को मिलता है। देखिए, ये जो fungicide है ये क्यूरेटिव में भी और प्रिवेंटिव में भी दोनों में ही बहुत अच्छा काम करता है, यानी कि इसके अंदर ज़बरदस्त प्रिवेंटिव एक्शन भी मौजूद होता है। मान लीजिए आपको लगता है या आपके खेत में किसी फसल में हर साल कोई समस्या आ रही है किसी डिजीज़ की, जो मैं बताऊंगा उनमें से, तो आप इसका प्रिवेंटिव में स्प्रे ले लेते हैं आने से पहले, तो आपकी फसल में रोग नहीं आने देगा, और आने के बाद भी स्प्रे करते हैं तो क्यूरेटिव में भी ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। तो दोनों ही सिचुएशन में आप इसका custodia fungicide का स्प्रे अपनी फसलों पर ले सकते हैं। देखिए, custodia fungicide के अंदर दो टेक्निकल होते हैं, तो ये जो फंगस होती है उसको भी दो तरीके से मारने का काम करता है, यानी कि इसके अंदर डबल मोड ऑफ एक्शन होता है फंगस को मारने के लिए, जिससे फंगस को ये कई स्टेज में ख़त्म करने का काम करता है। यदि हम इसको रोगों की बात करें कि ये कौन कौन से रोगों पर बहुत ही अच्छा कंट्रोल देता है, तो देखिए, जो हमारे पाउडरी मिल्ड्यू की समस्या आती है जिन फसलों में, उसके लिए स्प्रे कर सकते हैं, या डाउनी मिल्ड्यू डिजीज़ के लिए स्प्रे कर सकते हैं। तो दोनों में ही बहुत अच्छा रिजल्ट ये हमें देता है, 100% रिजल्ट हमें मिलता है। उसके साथ साथ यदि अर्ली ब्लाइट की समस्या है, जैसे हमें टमाटर में या हमारे जो आलू की फसल किसान लगाते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, तो अर्ली ब्लाइट पर बहुत अच्छा रिजल्ट देता है और साथ में लेट ब्लाइट पर भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। तो दोनों ही रोगों में, चाहे अर्ली ब्लाइट की समस्या है चाहे लेट ब्लाइट की समस्या है, तो उस पर बहुत ही अच्छे से ये कंट्रोल करता है। उसके साथ साथ प्याज की फसल में जो हमें पर्पल ब्लॉच की समस्या देखने को मिलती है, उस पर भी बहुत ही अच्छे से कंट्रोल करता है। उसके साथ साथ जो हमें मिर्च की फसल में देखने को मिलती है डाई बैक रोग की समस्या, उस पर भी बहुत अच्छा कंट्रोल देता है। उसके साथ साथ जो फ्रूट रॉट की समस्या आती है हमारी फसलों में, तो उसको भी अच्छे से कंट्रोल करता है। धान की फसल में जो हमें शीत ब्लाइट की समस्या देखने को मिलती है, उसको भी बहुत ही अच्छे से और इफेक्टिव तरीके से कंट्रोल करता है।
उसके साथ साथ येलो रस्ट की समस्या जो हमें गेहूं की फसल में देखने को मिलती है तो उसको भी बहुत ही अच्छे से कंट्रोल करता है। तो इन सभी रोगों पर ये 100% कंट्रोल देता है, तो बहुत ही अच्छा काम करता है। यदि हम इसकी डोज की बात करें तो इसकी जो हमें डोज रखनी होती है 1.5 ml से 2 ml पर लीटर पानी में मिलाकर हमें स्प्रे करना होता है। तो 1.5 से 2 ml आपकी जो भी क्रॉप की स्टेज है उस हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। छोटी क्रॉप है तो 1.5 ml पर लीटर, और थोड़ी बड़ी क्रॉप है और जो आपका रोग है वो भी थोड़ा सीवियर कंडीशन में है तो आप 2 ml पर लीटर पानी में मिलाकर इसका स्प्रे ले सकते हैं अपनी फसलों पर। यदि हम इसकी रेसिडुअल एक्टिविटी की बात करें तो देखिए इसकी जो रेसिडुअल एक्टिविटी होती है वो लगभग 14 से 15 दिनों तक की होती है, यानी कि एक स्प्रे के बाद 14 से 15 दिनों तक इसका रिजल्ट हमारी फसलों पर देखने को मिलता है। यदि हम इसके रेन फास्टनेस रेट की बात करें तो इसका जो रेन फास्टनेस रेट होता है वो 2 से लेकर 2.5 घंटे तक का होता है, यानी कि स्प्रे के बाद 2 से लेकर 2.5 घंटे तक बारिश नहीं होनी चाहिए तो आपको इसका जो रिजल्ट है अच्छा ही देखने को मिलेगा। और देखिए आप custodia fungicide का फ्लावरिंग स्टेज में भी स्प्रे ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। देखिए custodia fungicide का स्प्रे जब भी आप अपनी फसलों पर करते हैं तो इन बातों का हमेशा ध्यान रखें, जिससे इसके जो रिजल्ट है आपको बहुत ही अच्छे यानी कि 100% देखने को मिले। पहला देखिए ये जो दवा आती है लिक्विड फॉर्म में आती है, तो जब भी आप इसका सॉल्यूशन तैयार करने वाले हैं उससे पहले इसकी जो डिब्बी है उसको अच्छे से हिला लें, हिलाने के बाद ही इसका जो सॉल्यूशन है वो तैयार करें। दूसरा देखिए इसका स्प्रे कभी भी तेज़ धूप में ना करें, इवनिंग टाइम में ही इसका स्प्रे करें तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। नंबर 3, इसके किसी भी एक फसल पर लगातार 2 से ज़्यादा स्प्रे ना करें। यदि ज़रूरत पड़ती है तो किसी अन्य फंजीसाइड का स्प्रे करें। इसके custodia fungicide के केवल 2 ही स्प्रे करें, उससे ज़्यादा स्प्रे ना करें, क्योंकि फिर जो हमारी जो फंगस है उसमें रेजिस्टेंस डेवलप हो सकती है, जिससे इसके आपको उतने अच्छे रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे। तो एक फसल पर केवल 2 ही स्प्रे करें, उससे ज़्यादा स्प्रे ना करें। तो किसान भाइयों यही थी आज की जानकारी custodia fungicide पे। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अन्य फार्मर के साथ इसको शेयर जरूर कीजिएगा ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।